ये तो हम जानते ही हैं, तो तय ही है कि जो लव का फील्ड है ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा और इनफैक्ट कभी-कभी सबसे बड़े सोल लेसन्स, कार्मिक लेसन्स रखता है। लेकिन इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तीन ऐसे बहुत बड़े और मेजरली सिग्निफिकेंट फैक्टर्स की जो डिसाइड करते हैं, जो डिटरमिन करते हैं, जो ये तय करते हैं कि हम अपनी लाइफ में कैसा प्यार अट्रैक्ट करते हैं, कैसी रिलेशनशिप अट्रैक्ट करते हैं, किस तरह का इंसान अट्रैक्ट करते हैं। एज़ यूजुअल मैं इस चैनल पर झूठे वादे या बड़े-बड़े हाइपरबोले नहीं करूंगी कि do this for ten days, do this for a month और आप अपने लव को अट्रैक्ट कर लेंगे। You will attract exactly the person जिसके बारे में आप सोच रहे हैं, क्योंकि अगर ऐसा सच होता तो हमें बहुत ज़्यादा लोग बहुत आसानी से अपने ट्रू लव को पाते हुए दिख जाते और बहुत ज़्यादा लोग कंपैरेटिवली लव में खुश नज़र आते, लेकिन सच्चाई तो कुछ और ही दिखती है। बहुत ज़्यादा लोग हमें दुनिया में लव में दुखी दिखते हैं, परेशान दिखते हैं, डिप्रेस दिखते हैं, ट्रॉमा कैरी करते हुए दिखते हैं, ढूंढ रहे हैं वो फॉर्मूला जिससे उनको ट्रू लव मिल जाए, जिससे उनकी जो सारी कन्फ्यूजन है और पेन है वो उड़ जाए। फॉर्चुनेटली ऐसा कोई फॉर्मूला नहीं है, क्योंकि जो ट्रू लव तक की जर्नी भी है वो भी हमारे ही अंदर से होकर फिर बाहर की तरफ जाती है। तो एज़ ऑलवेज इस चैनल पर शुरू करते हैं सिर्फ ऑथेंटिक बातें, जेन्युइन बातें, वो बातें जो आपको ठीक तरह से प्रोग्रेस करवा कर उस एम की तरफ ले जाने में मदद करेगी जिस एम की तरफ आप जाना चाहते हैं। और यहाँ पर टॉपिक है रोमांटिक लव का। उसका फील्ड इतना बड़ा है, इतना ज़्यादा वास्ट है कि हर किसी के ऑब्जर्वेशंस, तजुर्बे, एक्सपीरियंसेस बहुत अलग-अलग होते हैं। किसी को बहुत सुंदर रिलेशनशिप मिल जाती है और बहुत जल्दी मिल जाती है, ट्रू लव मिल जाता है या थोड़ा समय ही इंतज़ार करने में मिल जाता है। किसी को बार-बार गलत इंसान, toxic relationships, even abusive relationships मिलते जाते हैं, इतने कि उनका कोई प्यार नाम की चीज़ भी होती है, कोई ट्रू पार्टनर नाम की चीज़ भी होती है, इस चीज़ पर से विश्वास ही उठ जाता है। कई लोग सच्चे प्यार की तलाश में बैठे रहते हैं, लेकिन फिर भी वो प्यार उनको कहीं छोर पर नज़र आता ही नहीं है और कईयों को ऐसे लगता है कि इंतज़ार भी नहीं कर रहे और बहुत क्विकली उन्हें सही इंसान मिल गया। कई लोगों को मीडियोकर एवरेज सी रिलेशनशिप मिलती है जिसमें वो काम चला लेते हैं, अपने आप को खुश रख लेते हैं, क्योंकि शायद उनको इससे ज़्यादा आइडिया ही नहीं होता कि इससे बेहतर उनके लिए कुछ होता भी है या एक्चुअली बाहर भी एग्जिस्ट करता है। और कई लोग अच्छे से अच्छे रिलेशनशिप में भी बिल्कुल खुश नहीं होते हैं, उसमें भी वो सफ़र करते हैं और मिजरी में रहते हैं। तो क्या वो ऐसी चीज़ें हैं जो आपको अगर एक कंडेंस्ड वर्जन में, कंसोलिडेटेड वर्जन में मिल जाती तो आपको शायद बहुत ज़्यादा एक आहा मोमेंट हो जाती, क्लैरिटी आ जाती। तो ऐसे तीन इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया को मैंने इकट्ठे किया है। इससे पहले कि मैं उन तीन पॉइंट्स की तरफ आऊँ, उन पर बात करूँ, ये क्लियर करना, ये क्लैरिफाई करना बहुत ज़रूरी है कि जब मैं क्वालिटी ऑफ लव की बात करती हूँ तो वो क्वालिटी वो नहीं है जो आपकी फैमिली आपके लिए डिसाइड करती है या समाज आपके लिए डिसाइड करता है या पॉपुलर एक्सपेक्टेशंस आपके लिए डिसाइड करते हैं। क्योंकि हो सकता है ये तीनों ही, अ, जो एरियाज़ हैं इसमें जो आपको इंसान मिला है, वेदर you are female और मेल, आपकी लाइफ में जो कंपेनियन मिला है, पार्टनर मिला है, बॉयफ्रेंड मिला है, गर्लफ्रेंड मिला है, वो बहुत ही बेहतरीन समझते हो, उनके क्राइटेरिया में वो इंसान हर तरह से पास होता हो in, in an obvious way, लेकिन आप अंदर से खुश नहीं हो, आपको कुछ मिसिंग लगता है, आपको कुछ लैकिंग लगता है। और जब आप एक रिलेशनशिप में आगे बढ़ते हैं आपको खामियां नज़र आने लग जाती हैं जो आपके लिए तकलीफ़ क्रिएट करना शुरू हो जाती है। तो क्वालिटी सिर्फ वही है जो क्वालिटी आपको फील होती है, जिसमें आप अपने अंदर डंका बजाकर ठोक कर बोल सकें कि हाँ यही वो चीज़ है जो मुझे खुश करती है। अब है तो सब कुछ ही लेसन्स का खेल, सब कुछ ही हम कुछ, हमें कुछ सिखाने आया है, सब चीज़ से ही हम कुछ सीखने आए हैं। जैसे मैंने अपने पिछले वीडियो में भी कहा था कि गलत रिलेशनशिप से भी जो इंसान सही लेसन सीख कर आगे बढ़ता जाए वही लव में लकी है। लेकिन फिर भी अगर ये सारे लेसन्स और ये टीचिंग्स को अगर हम एक तीन पॉइंट्स में कंसोलिडेट कर दें तो हम ये बता सकते हैं कि हम अपनी ज़िंदगी में किस तरह का इंसान या किस तरह का, किस क्वालिटी ऑफ लव अट्रैक्ट कर रहे हैं। हाँ, कोई ऐसी रिलेशनशिप नहीं होती है कि जिसमें सब कुछ ही हील्ड होता है और कुछ परेशानी होती ही नहीं। आपको अंदर से वो इंसान के साथ रिलेशनशिप कैसा फील करवाती है, या आप दूसरों से तो झूठ बोल सकते हैं लेकिन आप अपने अंदर से खुद से झुटला नहीं सकते। तो क्वालिटी रिलेशनशिप की जब हम बात करते हैं उससे सिर्फ वही मतलब है कि वो आपके अंदर पूरी खुशी दे रही है, आपको उससे सुकून और कॉन्टेंटमेंट और जो पर्याप्त होने की एक फीलिंग होती है जितने भी लेवल पर, अ, वो आपको उससे मिलती है और इस बात का आपको कोई डाउट नहीं है। तो सबसे पहला क्राइटेरिया है, सबसे पहला फैक्टर है योर एक्सपेक्टेशंस, यानी कि आपकी एक्सपेक्टेशंस इस लव से या उस इंसान से। तो ये हो सकता है सुनने में बहुत सिली सा पॉइंट लगे या बहुत बेतुका सा लगे, क्योंकि ऑब्वियस है कि सबकी एक्सपेक्टेशन हाईएस्ट से हाईएस्ट ही होगी। कौन है जो नहीं चाहेगा कि उन्हें उनका प्रिंस चार्मिंग, मिस्टर परफेक्ट नहीं मिले या मिस परफेक्ट, अ, नहीं मिले, ऐसा तो शायद ही कोई होगा। लेकिन फिर भी कितने कम लोग हैं जिन्हें एक्चुअली वो इंसान मिल पाता है। एक्सपेक्टेशन तो सबकी ही बहुत बड़ी होती है, सभी चाहते हैं कि उनको प्यार में दुनिया जहान मिल जाए, चांद तारे मिल जाएं, लेकिन ऐसा नहीं होता है। तो एक्सपेक्टेशन सिर्फ वही नहीं होती जो हमें लगता है हम रखते हैं अपनी जो ये कॉन्शियस माइंड है या अपनी बातचीत में ये एक रोमांटिसाइज करके, लेकिन हमारी रियल एक्सपेक्टेशंस वो होती हैं जो हमारे अंदर छुपी होती हैं, डीप इनसाइड, डीप इनसाइड। इस गहरे कुएं की बात मैं अपने सारे ही सबकॉन्शियस माइंड और इनर हीलिंग वर्क से रिलेटेड वीडियोस में भी कर चुकी हूँ। तो सबकॉन्शियस बिलीफ्स जो हमारे हैं वो क्रिएट करते हैं हमारी एक्सपेक्टेशंस, हमारी सबकॉन्शियस एक्सपेक्टेशंस जो हैं किसी इंसान को लेकर लेकर या लव को लेकर। बहुत कुछ जो हमने पैदा होने से लेकर बड़े होने तक ऑब्जर्व किया है अपने आसपास, अपने कल्चर में, अपनी सोसाइटी में और सबसे इम्पोर्टेंट अपनी फैमिली में, अपने आसपास जो लोग हैं, मम्मी पापा, आंट्स, अंकल, चाचा, ताया, बुआ, जो उनके मेजर बिलीफ्स हैं, एटीट्यूड्स हैं इस सब्जेक्ट को लेकर और उनके जो एक्सपीरियंसेस हैं जो हम देख रहे हैं, तो ये सारी चीज़ों को लेकर क्या एक्सेप्टेबल है वहाँ, क्या अनएक्सेप्टेबल है, किस चीज़ को मान्यता दी जाती है, किसको नहीं, किसको नॉर्मल माना जाता है, किसको नहीं। तो उन सारी चीज़ों से प्लस जो बाहर हम जब एक्सपोज होते हैं बाहर की दुनिया में, बाहर के लोगों से, फ्रेंड्स से या अपने जिनको हम आइडल्स मानते हैं या टीवी पर देखते हैं या मूवीज़ देखते हैं या मास मीडिया से जो हमें एक्सपोजर मिलता है, तो ये सारी चीज़ें शेप करती हैं हमारी एक्सपेक्टेशंस और इसके साथ जुड़ती हैं ऑब्वियसली हमारी बिफोर बर्थ की, इंक्लूडिंग पास्ट लाइफ्स की से जो हम चीज़ें लेकर आए हैं, वो हमारे अंदर जो प्रोग्रामिंग हुई पड़ी है, जो हमारी मेमोरीज़ हैं, ये सारे जुड़ के इकट्ठे हमारी एक्सपेक्टेशंस बनाते हैं। तो वो एक्सपेक्टेशंस क्या हैं डीप इनसाइड, कभी-कभी वो एक्सपेक्टेशंस हमारी कॉन्शियस एक्सपेक्टेशन से मैच कर रही होती हैं, लेकिन बहुत बार स्पेशली अगर हम हील्ड नहीं हैं पूरी तरह से लव में, तो वो एक्सपेक्टेशंस जो डीप इनसाइड ट्रू एक्सपेक्टेशंस हैं हमारे सबकॉन्शियस माइंड की, हमारे अनकॉन्शियस माइंड की, वो उन एक्सपेक्टेशन से मैच ही नहीं खाती है जो हम कॉन्शियस माइंड में जिनकी हम बात करते हैं, जो हमें लगता है कि ये एक्सपेक्टेशन हम रखते हैं। और गेस व्हाट, जो एक्चुअली फिजिकली हमारे लिए मैनिफेस्ट होगा, जो एक्चुअली हमारे लिए रियलिटी क्रिएट होगी, वो किससे मैच करेगी? उसी से जो वो अंदर की डीप इनसाइड हिडन एक्सपेक्टेशंस है। तो उस एक्सपेक्टेशन में अगर हमारी एक्सपेक्टेशन है, फॉर एग्जांपल जैसे मैंने पिछले वीडियो में बात की थोड़ी सी कि men will be men, men तो लॉयल हो ही नहीं सकते हैं, मेन की तो ईगो थोड़ी ज़्यादा ही होती है। मेन के साथ रिलेशनशिप को कायम रखने के लिए बाद में भी अपनी लुक्स पे वेमेन को सबसे ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है और देते रहना पड़ता है, नहीं तो मेन इधर उधर देखना शुरू कर देते हैं। तो ये सारी एक्सपेक्टेशंस है क्योंकि आप एक्सपेक्ट करते हैं कि ऐसा ही होता है, दिस इज़ द रियलिटी, यही सच है मेन को अपने पास रखने का, यही सच है मेन की फितरत के बारे में। तो जो आप एक्सपेक्ट करेंगे, अगेन गेस व्हाट, यूनिवर्स वही डिलीवर करता है, ऐसे नहीं तो वैसे, डायरेक्टली नहीं तो इनडायरेक्टली, आज नहीं तो कल। और मेन के लिए ही नहीं, खाली खाली विमेन के लिए भी, अगर आप मेन हैं और आपके विमेन से एक्सपेक्टेशंस कुछ पर्टिकुलर तरह के हैं, अच्छे या बुरे, तो आपको उसी तरह की मिलेंगी। कि आपको विमेन से एक्सपेक्टेशन, आपके अंदर डीप इनसाइड एक्सपेक्टेशन है कि विमेन जो हैं वो जिसके पास ज़्यादा पैसा होता है उसी इंसान के पीछे भागती है, या जो बहुत ज़्यादा डायनामिक और गुड लुकिंग मेल होता है उसके पीछे ही भागती है। ये डीप इनसाइड आपकी एक्सपेक्टेशन है, आप मानते हैं कि विमेन ऐसी ही होती हैं, तो आपको फिर उसी तरह की विमेन मिलेगी जो वो एक्सपेक्टेशन को पूरा करे। ज़रूरी नहीं है कि आ, हमेशा कुछ बुरा ही हो, नेगेटिव है। हो सकता है आपको जो लगे आपको ठीक इंसान मिल जाए इस क्राइटेरिया के हिसाब से भी, जो आपके क्राइटेरिया से मैच कर, ये बिलीफ्स रखने के बाद भी, लेकिन रियलिटी फिर लेकिन वही होगी, कहीं ना कहीं होगा उसी लेवल का जिस लेवल की आपकी एक्सपेक्टेशंस हैं। अगर ऑब्वियस नहीं है तो सटल तरीके से वो चीज़ों की डायरेक्टली नहीं अगर दिखता है तो इनडायरेक्टली वही मैच होगा। आपकी एक्सपेक्टेशंस ऐसी भी हो सकती है डीप इनसाइड जो आपको बताए कि ऑब्वियसली आप इतना परफेक्ट लव थोड़ी एक्सपेक्ट कर सकते हैं, आप परफेक्ट इंसान थोड़ी एक्सपेक्ट कर सकते हो, जो आपकी इतनी सारी चीज़ें जो आपके लिए बहुत ज़रूरी हैं, मायने रखती हैं सच में, वो सब कुछ थोड़ी मिल जाता है। लड़कियों को स्पेशली ऑफन सिखाया जाता है कि तुम आ, क्या खुद को समझती हो, इस तरह से थोड़ी होता है कि ये सब कुछ मिल जाएगा, कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है लव में। तो अगर आप मेल या फीमेल, आपको अल्टीमेटली आपके अंदर एक्सपेक्टेशन है कि प्रैक्टिकल लाइफ को आगे चलाने के लिए कुछ तो कॉम्प्रोमाइज़ तो करना ही पड़ता है, थोड़ी सी चाहे वैल्यूज़ कॉम्प्रोमाइज़ करनी पड़े, थोड़ी सी जो चीज़ हमें सच में मायने रखती थी वो कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़े, पेरेंट्स को खुश करना तो हमारी ड्यूटी है, वो तो हमें करना ही पड़ता है, तो उनकी खुशी के लिए शायद हमें ये जना एक्सेप्ट करना चाहिए, ऐसे तो कुछ गलत नहीं लग रहा ऑन पेपर तो सब कुछ ठीक है, तो हमारी एक्सपेक्टेशन क्यों इतनी ज़्यादा इतनी ज़्यादा एक्सपेक्टेशन होती है तो वो तो फिर डिसअपॉइंटमेंट की तरफ ही ले जाती है। तो जो भी आपके अंदर एक्सपेक्टेशंस है, चाहे वो ड्यूटी के कॉन्सेप्ट से आ रही है आपकी, या रिस्पॉन्सिबिलिटी के कॉन्सेप्ट से आ रही है, या जो आपको प्रैक्टिकली सही है वो सिखाया गया, जो आपको लगता है ये तो प्रैक्टिकल होता है, जो भी आपकी एक्सपेक्टेशन है डीप इनसाइड, जो आप एक्सपेक्ट करते हैं कि ये तो होता ही है, या एक्सपेक्ट करते हैं कि ये तो नहीं होता, या ये होना तो बहुत मुश्किल है या इम्पॉसिबल है, उससे भी एक लेवल और लोअर जो बिलीफ पैटर्न है जिसमें विमेन सोचती हैं, जिस एक पर्टिकुलर हो सकता है स्ट्राटा ऑफ सोसाइटी में कि हाँ थोड़ा सा हाथ तो आदमी है तो वो उठा ही सकता है, मेल है, तो उनकी आप देख रहे हो उस सेटअप में उस तरह की चीज़ें होती हैं और बहुत ज़्यादा नॉर्मली होती हैं, बहुत आम तौर पर होती है, क्योंकि जो पूरा एक्सपेक्टेशन है वो उसी तरह का है। तो the quality of relationship you attract into your life वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है ऑफन जो आप एक्सपेक्टेशन डीप इनसाइड रखते हैं लव से, with the person whom you love, with your companion you want in your life, जो हस्बैंड वाइफ आप अपनी लाइफ में चाहते हैं, जो आप एक्सपेक्टेशन रखते हैं अदर सेक्स के बारे में, अदर जेंडर के बारे में, एक हस्बैंड कैसा होना चाहिए, वाइफ कैसा होना होनी चाहिए, कैसे होते हैं, मेन कैसे लव करते हैं, विमेन कैसे लव करती है, मेन के क्या नेगेटिव्स होते हैं, क्या उनसे एक्सपेक्ट ही नहीं कर सकते, विमेन से क्या एक्सपेक्ट ही नहीं कर सकते, ये सारी एक्सपेक्टेशंस जो हैं, क्या चीज़ें आपको नॉर्मल लगती है कि इसमें तो कॉम्प्रोमाइज़ करना ही पड़ता है, ये तो इम्पॉसिबल है, या किस चीज़ में आपको लगता है कि नहीं ये एक्सपेक्टेशन बहुत नॉर्मल है और आप इस लेवल की एक्सपेक्टेशन रखते हैं क्योंकि और रखते हैं तो आपको मिलेगी। तो ये सारी चीज़ें डिपेंड करती करेंगी, आ, ये सारी चीज़ें जो है रिफ्लेक्ट करेंगी कि आप किस तरह का इंसान, किस तरह की रिलेशनशिप और किस quality of happiness from that relationship अपनी लाइफ में अट्रैक्ट कर रहे हैं। तो ऐसा नहीं हुआ कि आपकी सबकॉन्शियस में एक्सपेक्टेशंस जो है वो बहुत अलग है, नेगेटिव है, तो आपको इंसान जो है वो बहुत एक पॉजिटिव फील करवाने वाला, हर तरह से खुशी देने वाला मिल गया। ऐसे होना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। Point number two, criteria number two, What is acceptable okay for you, यानी कि आपको क्या है जो आपके लिए पूरी तरह से एक्सेप्टेबल है, नॉर्मल है और ओके है, चाहे वो बहुत पॉजिटिव नहीं हो, चाहे वो बहुत अच्छा ट्रेट नहीं हो, चाहे वो कोई बहुत हाई वाइब्रेशनल बात नहीं हो, बहुत हाई वाइब्रेशनल या पूरा जिसको हम बोलते हैं ना लाइट फील्ड कैरेक्टरिस्टिक नहीं हो, लेकिन क्योंकि आपको लगता है कि वो नॉर्मल है, आप जानते हैं कि आप उसको एक्सेप्ट कर लेंगे या कर लेते हैं। अब ये भी ए, अ, उस टाइड अप उसी से है जो हमने एक्सपेक्टेशंस की बात की, जो इनर कंडीशनिंग, इनर प्रोग्रामिंग, लेकिन अपने आप में एक अलग पॉइंट है। आपको लगता है धोखा ही मिलता है प्यार में, इसलिए धोखा मिलता है बार बार। आपको लगता है ट्रू लव जैसी कोई चीज़ नहीं होती, इसलिए नहीं मिलता आपको, ठीक है। और इतनी बड़ी सी लेके छोटी छोटी चीज़ें जो आप एक्सपेक्ट करते हैं। और इसी से ये पॉइंट दूसरा भी निकलता है कि आप किस चीज़ से ओके हैं, किस चीज़ को आप जो है नॉर्मलाइज करते हैं या आपके लिए, अ, एक्सेप्टेबल है, जो आप जिसके लिए सेटल हो जाएंगे, चाहे वो आपका पूरा क्राइटेरिया मैच नहीं करता हो। अब हो सकता है कि आप पढ़े लिखे हैं, काफ़ी अपने आप को, अ, वेल अवेयर समझते हैं, लिबरेटेड समझते हैं और सेल्फ अवेयर भी समझते हैं, एक्सपोज समझते हैं इन सारे इश्यूज़ पे। तो कुछ बातें ऐसी होती हैं जो ऑब्वियस है अभी की सोसाइटी में कोई नॉर्मल पढ़ा लिखा ठीक ठाक सा हेल्दी इंसान एक्सेप्ट नहीं करेगा। इन चीज़ों की मैं बात ही नहीं करूँगी, क्योंकि जैसे मैं कहती हूँ, मैं ऑब्वियसली उन लोगों की तो बात कर ही नहीं रही जो बिल्कुल इतनी टॉक्सिक चीज़ों को भी एक्सेप्ट करके नॉर्मलाइज कर ले, वो तो एक अलग क्राइटेरिया, एक अलग सब्जेक्ट ही हो गया बात का। मैं बात उसकी कर रही हूँ जो हमें नॉर्मल चीज़ें लगती भी हैं, जिसको ज़्यादातर लोग नॉर्मलाइज कर लेंगे, जिसके लिए they will settle for it, जिस जो वो एक्सेप्ट कर लेंगे, लेकिन फिर भी वो कमियां हैं, वो खामियां हैं और वो ऐसी हैं जो वो इस, उस इंसान को बाकी एक लंबी रिलेशनशिप में, चाहे वो अनमैरिड हो या फिर मैरिड हो, जिसके साथ उनको एडजस्ट करने में सच में कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़े, इसको सच में कॉम्प्रोमाइज़ का, अ, नाम वो देंगे, जिसके साथ उनको उनका मिलाप नहीं हो, खुशी नहीं मिले उनको, उनको वो ऐसी बातें हैं जो वो एक्सेप्ट तो कर रहे हैं लेकिन बार-बार वो एक जो कॉन्फ्लिक्ट का सोर्स, एक जो हार्शनेस का सोर्स है उनकी लाइफ में, जो एक क्योस होता है ना, एक क्योस का एक दरार का सोर्स होता है बार-बार, और ऐसी कोई चीज़ जो उनके लिए बहुत मायने रखती है उससे बिल्कुल ऑपोजिट, ऑपोजिट है, तो वो उन्होंने एक्सेप्ट कर ली है। तो यही चीज़ जो बाद में रिलेशनशिप में आती है, ये शुरू में भी होती है। जब आप रिलेशनशिप अट्रैक्ट करने की स्टेज में हैं तो जो भी आप, आपको अगर डीप इनसाइड है कि आपको शायद सही इंसान नहीं मिले या आपकी पहले फेल्ड रिलेशनशिप्स या नेगेटिव रिलेशनशिप या ब्रेकअप्स हो चुके हैं और आपको लगता है अब तो बहुत हाई टाइम आपको सही मिलना चाहिए इंसान, तो हो सकता है आपकी वो जो एक्सपेक्टेशंस हैं, अ, अ, जो है वो उसके हिसाब से ढल जाए। आप अपने लिए किन किन चीज़ों को बोले कि ये तो ओके है, ये तो ओके है, ये तो नॉर्मल है, पहले नहीं होता लेकिन अब दिस इज़ ओके, अब दिस इज़ ओके।
तो आपको क्या एक्सेप्टेबल है, क्या नॉर्मल है, और ऑब्वियसली वो आपके अंदर कौन सी रीजंस से वो चीज़ें एक्सेप्टेबल और नॉर्मल हो रही है उस पर भी बहुत डिपेंड करेगा। वो ओके क्या है, नॉर्मल क्या है, वो कितना हाई स्टैंडर्ड का है या उसमें कितने स्टैंडर्ड्स आपने खुद ही के कम कर लिए हैं क्योंकि आपको लगता है again as I said it's okay, तो उस पर डिपेंड करेगा आप कैसे इंसान को अट्रैक्ट करते हैं। अगर बहुत सारी चीज़ें जो वैसे इंपॉर्टेंट होनी चाहिए आपके लिए पहले कभी मायने रखती थी, या शायद आपके जो कैरेक्टर है, आपकी जो कोर, जो आपका बिलीफ है, आप कोर पर्सनालिटी है, उसके हिसाब से आपके लिए वो चीज़ें इंपॉर्टेंट होनी चाहिए थी, लेकिन आपने कहीं ना कहीं उससे लेसर भी एक्सेप्टेबल कर दी है, ओके कर दी है, तो फिर आपको हैरानगी नहीं होनी चाहिए अगर आपका वही क्राइटेरिया मैच करते हुए लोग आपकी लाइफ में आए। शुरू में पता नहीं चला कि, लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे रिलेशनशिप आगे बढ़े आपको वो वाली चीज़ें क्लियर होने लगे, वो वाली चीज़ें आपको जो है डिस्टर्ब करने लगे, तंग करने लगे, कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट करने लगे। और सबसे लास्ट पॉइंट और अ, <clears throat> सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट भी, जो भी अगेन पहले वाले दोनों पॉइंट से जुड़ा है, ये एक चेन है, ये एक सी, ये सब कनेक्टेड है, इसमें से कुछ भी अलग वैक्यूम में नहीं एग्जिस्ट करता। और वो थर्ड पॉइंट है, आप कहाँ कहाँ अनहील्ड हैं, क्योंकि जहाँ जहाँ पर आप लव के फील्ड में अनहील्ड हैं, क्योंकि इधर हम लव की ही बात कर रहे हैं, वैसे तो पूरी लाइफ में ऑब्वियसली, आप कहाँ कहाँ ऐसे एरियाज़ में अपने अंदर किस एस्पेक्ट्स में अनहील्ड हैं लाइफ में, और जो फील्ड्स लव से कनेक्ट करते हैं, रिलेशनशिप अट्रैक्ट करने की एबिलिटी से कनेक्ट करते हैं, वहाँ पर आप कौन से पोर्शंस में अनहील्ड हैं, कौन से बिलीफ्स में, कौन से एटीट्यूड्स में अनहील्ड हैं, मतलब वहाँ Wholeness नहीं है, पूरी सेहत नहीं है, पूरी तरह से पर्याप्त नहीं है, आपके बिलीफ्स गलत हैं, आपके इंक्लूडिंग स्पेशली सेल्फ बिलीफ्स, आपका सेल्फ एस्टीम जो है लव को लेके बहुत ही ज़्यादा कम है, आपको श्योरिटी ही नहीं है कि आप इतने वर्दी भी हैं कि आप सही लव अट्रैक्ट कर सकें, या आप, आपको, आपको डाउट है कि ऐसा कुछ होता भी है, या तो फिर आप इस तरह के लोग अट्रैक्ट करेंगे जो आपको वर्दी नहीं फील करवाएंगे, या जो आपको इस तरह से ट्रीट करेंगे जैसे कि कोई वर्दी इंसान ट्रीट नहीं होना चाहिए, जो आपको दूसरों के सामने ह्यूमिलेट भी कर देंगे, या जो एक्सट्रीम केसेस में आप पे वॉलेंस भी कर देंगे, या जो आपको बात बात में छोटा दिखाएंगे, या आपको जो ग्रोथ, आपकी ग्रोथ नहीं पूरी होने देंगे, या जो आपसे आपकी तरक्की में स्पेशली if it's a male तो वो फीमेल की तरक्की में जेलस होंगे, या अगर विमेन है तो वो बहुत ज़्यादा नैक करेगी, या वो बहुत ज़्यादा मे बी मटीरियलिस्टिक होगी, या आपके लिए वो इंसान ट्रू नहीं होगा। तो अगेन आप, क्योंकि आप उस एरिया में अनहील्ड, खुद अनहील्ड हैं, आपके अंदर खुद ऐसे ट्रेट्स हैं जो अभी हील्ड नहीं है, खुद ऐसे स्फीयर्स हैं आपके अंदर जिसमें आपके लेसन्स कंप्लीट नहीं हैं, जहाँ पे आप खुद हील्ड नहीं हैं, क्योंकि अगर वहाँ पे आप पूरे हील्ड होते, मतलब कोई और लेसन सीखना नहीं है, तो उससे एसोसिएटेड फिर एक गलत रिलेशनशिप आपकी लाइफ में मैनिफेस्ट नहीं करती। तो वो वो ट्रेट्स आपके पार्टनर में, आपका कंपेनियन में झलकेंगी। अब ये बहुत बड़े बड़े सीरियसली नेगेटिव भी हो सकते हैं या छोटी छोटी चीज़ें भी, क्योंकि जैसे मैंने कहा परफेक्ट हंड्रेड परसेंट हेल्दी रिलेशनशिप तो कोई चीज़ ही नहीं होती। तो हेल्दी से हेल्दी, खूबसूरत से खूबसूरत रिलेशनशिप में भी कोई तो चीज़ें होती जो अनहील्ड, एक ठीक रिलेशनशिप ही अट्रैक्ट करने नहीं देती, या एक ऐसी रिलेशनशिप जो आपके लिए सही हो, पूरी रिलेशनशिप सही है लेकिन अब उसमें कुछ चीज़ों में आपको हीलिंग करनी है, ऐसी रिलेशनशिप अट्रैक्ट नहीं करने देती। वो बहुत अनहील्ड लोग या अनहील्ड रिलेशनशिप जिसमें खुशी की चीज़ें कम है लेकिन दरारों के, कॉन्फ्लिक्ट्स के, कियोस के, आर्ग्यूमेंट के जो रीजंस हैं बहुत ज़्यादा है। जब सुपरफिशियली आंखें जो चौंधियाने वाली चीज़ें होती हैं वो हट गई, जब एक दूसरे से जो रोमांस का फैक्टर है वो हट गया और रियलिटी दिखने लगी, तब दिख रहा है कि ये तो सब कुछ गलत है, ये तो सब कुछ जो है दिखा कुछ और था लेकिन है कुछ। तो इस तरह की चीज़ें अगर आपके साथ होती हैं तो बहुत सारी वो क्या चीज़ें हैं उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपके अंदर कॉरस्पॉन्डिंगली क्या अनहील्ड चीज़ है जिसकी वजह से आप वो अनहील्ड लोग जो है अट्रैक्ट करते हैं। और एक और एग्जांपल देने के लिए, जैसे जो लोग को डिपेंडेंट रिलेशनशिप्स में बहुत फंस जाते हैं क्योंकि वो खुद ही अपने आप को पर्याप्त नहीं मानते, उन्हें लगता है deep inside with a male और फीमेल कि हमें पूरा होने के लिए ये इंसान का होना ज़रूरी है, नहीं तो हम तबाह हो जाएंगे, हमारी ज़िंदगी कुछ नहीं है, खाली है, एम्प्टी है, फिर कुछ नहीं रखा उसमें। या हमें पूरा फील होने के लिए हमें इस इंसान का अप्रूवल होना बहुत ज़रूरी है, ये इंसान हमारे लिए अच्छा सोचे, ये हमारे को पकड़ के रखे, ये छोड़ के नहीं जाए, नहीं तो हमारी जो एग्जिस्टेंस है, वजूद है, कुछ नहीं है। जैसे बाय हुक और बाय क्रुक इसे हमें अपने साथ रखना है क्योंकि हमारी खुशी तो इसी से आ सकती है, इसके बिना तो खुशी नहीं है, एटलीस्ट रिलेशनशिप हाथ में तो है, ये नहीं होगी फिर तो हम और दुखी होंगे। तो वो डीपली अनहील्ड सेल्फ से, डीपली जो डिस सेल्फ डिस्ट्रक्टिव बिलीफ से, जिसमें अपनी आपका सेल्फ एस्टीम नहीं है, आपकी सेल्फ इमेज बहुत लो है, वहाँ से आती है। क्योंकि वो इमेज जो सेल्फ इमेज है वो इस तरह की है, बहुत अनहील्ड है, तो वो को डिपेंडेंट रिलेशनशिप्स, टॉक्सिक रिलेशनशिप्स आपके लिए अट्रैक्ट कर रही है। तो ये सारी बातें बहुत समझने वाली हैं। तो अब सब सब कड़ियाँ सबकी ऑब्वियसली तीनों पॉइंट्स की एक दूसरे से जुड़ी हैं, लेकिन टू रिपीट वंस अगेन, एक बार फिर समराइज़ करने के लिए मैं ये तीनों पॉइंट्स रिपीट करती हूँ। वो है सबसे नंबर वन आपकी your expectations from that relationship, what is okay for you, what is acceptable for you in the name of a relationship. Relationship के नाम पर आपके लिए क्या चीज़ें हैं जो नॉर्मल है, एक्सेप्टेबल है, ठीक है। और लास्ट में कि which portions are you unhealed in, कौन से एस्पेक्ट्स हैं लव को लेके जहां आप अंदर से अनहील्ड हैं, इसलिए आप वो अनहील्ड चीज़ें अपने पार्टनर के थ्रू, अपने रिलेशनशिप के थ्रू अट्रैक्ट करेंगे। तो पूरा अगर हम करें तो यही तीन बड़े बड़े फैक्टर्स हैं जो आगे, जो हमारे, जिनसे हमारे लाइफ लेसन्स भी बन, बन जाते हैं, जिनको हम बोलते हैं love lessons in love, karmic lessons, soul lessons, soulmate, ये मेट वो मेट, तो ये सब इन्हीं से जुड़े हैं। तो अगर आप ये तीन पॉइंट्स क्लियरली समझ लें और अपने अंदर लेकर इससे इनर वर्क शुरू कर लें, सेल्फ अवेयर हो जाए, सेल्फ एग्जामिनेशन शुरू कर दें, Self-reflection शुरू कर दें, अंदर से इनके अंदर डीप जाना शुरू कर दें, तो आप हैरान होंगे देखकर, अगर स्पेशली अगर आप पास्ट अपने एक्सपीरियंसेस से लगाएंगे ये अब अवेयरनेस, तो आप रियलाइज़ करेंगे कि हाँ, वो आप ही के अंदर का लैंडस्केप है, आपकी एक्सपेक्टेशंस या आपके लिए ये नॉर्मलाइज था, आपने ओके, आप इससे ओके थे इसीलिए मिली, चाहते नहीं ऐसा होता, लेकिन क्योंकि आपने मना भी नहीं किया, आपको डर था कि अगर आप नो बोल देंगे तो ये चीज़ आपको दोबारा नहीं मिलेगी, या आपको सब डिफ़िकल्ट बोलेंगे, या कुछ ना कुछ रीज़न से आपने ये एक्सेप्ट की थी इसीलिए हुई थी, या इसीलिए लंबी चली थी, या इसीलिए आपने ऐसा लेवल अट्रैक्ट किया था। और आपकी जो है, आप यहाँ पे सच में अनहील्ड हैं, वाकई में आपके बिलीफ्स ऐसे हैं, वाकई में आपका सेल्फ इस्टीम ऐसा है, या वाकई आपके अंदर ऐसे डाउट्स होते हैं, इसीलिए वो चीज़ें आपको मिलती हैं। आपको बहुत सारे क्लूज़ और बहुत सारे आंसर्स अपनी रिलेशनशिप्स के बारे में वहीं से मिल जाएंगे जो आपको आगे बढ़ने में बहुत मदद करेंगे। और अगर आप उन लकी लोगों में से हैं who have you know a wonderful partner to spend your life with, wonderful companion, तो आप तब भी देख पाएंगे कि हाँ, आपके अंदर ये वाले क्राइटेरियाज ने कैसे हेल्प करी है, क्यों आपकी लाइफ में एक हेल्दी, हील्ड, जेन्युइन पार्टनर है जिसके साथ आप ट्रूली खुश हैं। तो वेल, इतना ही था मेरा आज का ये लव ज्ञान in this Valentine's month video. लेकिन वीडियोस और आते रहेंगे, बहुत सारी और बातें करनी on the topic of love, बहुत एक्साइटिंग टॉपिक्स पर, बहुत वैलिड टॉपिक्स पर, बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक्स पर। तो अगर आपको लगता है कि ये वाले वीडियोस से आपको हेल्प मिल रही है, क्लैरिटी मिल रही है, आंखें खुल रही हैं, सेल्फ डाउट्स रिमूव हो रहे हैं और आपकी कैपेसिटी बढ़ रही है अपनी लाइफ में उस ट्रू लव की तरफ बढ़ने के लिए, तो stay tuned. I promise you the upcoming videos are going to be truly, truly important, helpful and powerful.